Hello Friends, Welcome to Sleepy Classes लिए डिस्कस करते हैं आज का जो हमारा स्टेट है सिखिम और जानते हैं कुछ important facts जो आपके exams के लिए काफ important है तो एक बात मैं आपको बता देता हूँ जो भी बच्चों को doubt रहता है कि सर इससे किस तरह से स्वाल पुछे जा सकते हैं तो आपको जो doubt रहता है according to your exam तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं और जिसे भी आपको जो भी doubt होगा हम वो हाँ पर clear करते हैं तो चलिए capital है गंटोक चीफ निस्टर है पवन कमार शामलिंग और इनको कहा दाता है ग्रीन से हैं एंड यह कौन सी पार्टी से है स्टी एफ गोवर्नर है यहां पर गंगा परसाद अगर हम देखें legislative assembly seats मतलब बोले तो जो आपके विधानसभा है उसकी seats कितनी है 32 तो एक बात बताता हो आपको बहुत ही छोटा सा fact है जब हमारा constitution बन रहा था तो उसमें एक चीज फिक्स करेगी थी कि जो legislative assembly है उसकी minimum seats इतनी होंगी और maximum seats इतनी होंगी मतलब minimum seats 60 कोई भी state की और maximum seat hardly 500 होंगी तो आपको मुझे बताना है कि यह जो सिखिम है जैसे गोवा है ऐसे states को क्यों special मतलब दर्जा दिया गया है कि उनमें जो legislative assembly seats कम भी हैं फिर भी वो state है तो यह आप मुझे comment section में बताईएगा और आपको एक question का answer होर देना है कि ऐसा कौन सा state है जिसमे legislative assembly की seats सबसे जादा है तो चलिए आगे चलते हैं नेशनल पार्क देखते हैं तो खांग्चन जोंगा नेशनल पार्क यह सब्सक्राइब के लिए काफ इंपॉर्टेंट है उसके माद क्या नौसला अल्पाइन वाइल्ड लाइस चेंश्ट्री माइन वाइल्ड लाइस चेंश्ट्री आप सिरफ जो बैंकिंग सेसी वाले बचे हैं वो सिरफ इसको याद रखना और एरिया वाइस अगर हम देखें जो सिखिम है वो आता है 28 नंबर पर और अगर हम बात करें population wise मतलब 2011 का जो census था उसके according देखें तो सबसे कम population वाला स्टेट है सिखिम तो यह आता है 29 नंबर पर जैसे कि हम सब जानते हैं हमारे भारत में 29 स्टेट है तो population wise सिखिम आता है 29 नंबर पर उसके बाद यह तो मैं अगर हम सही मानने में माने तो तीस्टा रिवर ही फ्लो करती है सिखिम में लेकिन यहाँ पर जो रंजीत रिवर है इसको आपने याद रखना है दोस्तों क्योंकि इसके उपर बना हुआ है रंजीत डैम इसलिए यह इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट लेक अगर हम देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट है लेक छोलामौ क्योंकि यह बाद भारत का हाइयस लेक है और उसके बाद लेक तसोंग वो यह भी काफिपॉर्टेंट नहीं याद रखनें बाकी सिख फिर मदेशे सब कुछ याद रखेंगे एद क अगर हम देखें तो पाक योंग एरपोर्ट एक ही एरपोर्ट है तो यह आपको याद रखना है चलिए उसके बाद मैं कुछ facts बता देता हूं देखें जो highest peak है हमारे भारत की वो भी कहा है सिख्षी में ही है और highest peak कौन सी है हमारी कंचन जंगा तो यह आपने याद रखना है highest peak जो हमारे भारत की है वो कहां पर है सिख्षी में वैसे तो पहले केटू थी या जिसको आप Godwiniston बोल देते हो या कारकरूम बोल देते हो लेकिन right now है कंचन जंगा क्योंकि जो केटू है वो हमारे अब इंडिया के अधीन नहीं आता वो पाकिस अधीन है तो इसलिए हमारे भारत की हाइस्ट पीक है कंचन जंगा और वर्ल्ड की थर्ड हाइस्ट पीक है उसके बाद एक नथूला पास है तो नथूला पास कनेक्ट करता है इंडिया को लहासा से अब लहासा क्या है यह तिबबत की कैपिटल है नथूला पास को बंद कर दिया गया था और यह एक सिल्क रूट था और जो कि इंडिया को तिबबत से जोड़ता था लेकिन यह बंद कर दिया गया था इसको री ओपन किया गया था 6 जुलाई 2006 बहुत इंपॉर्टेंट फिक्ट है तो फ्रेंट से यह यात रखना हम उसके बाद मैं आपको बता देता हूं कि जो सिक्किम है वो हमारे भारत का पार्ट कब बना था 16 मैं 1975 उसके बाद देखते हैं फॉग टांस तो सबसे इंपॉर्टेंट है याक्छम डांस सिंखी चाम यह भी काफी इंपॉर्टेंट है फेस्टिवल सबसे इंपॉर्टेंट लोसर फेस्टिवल लोसर फेस्टिवल पर भी एक आपको फेक्ट बता देता हूं जो आपको याद र वो बहुत धूमदा हमसे मनाते हैं यह तरह का new year festival है तो आपको ध्यान रखने हैं गुंपा dance perform किया जाता है लोसल festival के टाइम पर और हमारे भारत में आफ्टर ले लदाक मतब सबसे आपको ज़्यादा पता ही है कि जो बुद्धिस्ट लोग हैं जो बुद्धिस्ट फॉलोवर हैं वो सिख्किम में लगबग 28 परसेंट है तो यह भी फेक्ट्स आप ध्यान रखने सकते हैं उसके बाद देखते हैं यहां की सॉयल्स तो धर्मिक सॉयल मैसिक सॉयल आइसो फ्रीज्ट सॉयल और अगर मेजर मिनरल सॉर्सिस की बात करें कॉल ग्रेफाइट टॉलोमाइट लाइम स्टॉन मारबल अच्छा एक बात मैं आपको बता लेता हूं जो बैंकिंग वाले हैं उनके लिए सॉयल सेंड मेजर मिनरल रिसॉर्स नहीं करना आप लोग ने ठीक हैं आपके जो डाउट्स रहते हैं जैसे क करेंट्स आते हैं कि सर हम हम ही नहीं पता लग रहा कि हम इसमें से कितना पढ़ें कितना नहीं पढ़ें अब मैं औरेडी इंपॉर्टेंट लिखवाता हूं आपको सब चीजे नहीं करनी जैसे कि हमने फेस्टिवल में भी एक फेस्टिवल ही देखा है तो आपने ही सिरफ यहिवफी पढ़न है उसके बाद iPhone स्टेडियम के एगर हम देखें तो पाल्जोर स्टेडियम एक ही स्टेडियम है तो यह आपको याद रखना है और अगर हम देखें मैप के इकौर्डिंग जो सिख्धिम है उसके प्रोसे राज्य को स्टे सेट तो नोर्थ में है। और अगर हम बात करें इस्ट में है भुटान और वेस्ट में है नेपाल और साउथ में है वेस्ट मेंगोल अनाचल प्रदेश के बाद सिखी में एक ऐसा हमारा स्टेट है हमारे भारत का जिसकी साथ तीन देश की बॉंडरी टच करती है तो यह आपको याद रखने हैं बहुत इंपॉर्टन फेक्ट है और उसके बाद एनिमल देखते हैं स्टेट एनिमल रेड पांड़ा बर्ड ब्लड फिजन्ट फ्लावर अगर हम देखें नोबल डैंट्रोबियम और ट्री जो आपको याद रखने है वो है रोडो डैंट्रोब तो यह हैं कुछ इंपॉर्टन फेक्ट्स और यह सिरफ और सिरफ इंपॉर्टन है सिक्खिम के जो बच्चे हैं जो त्यारी कर लें एक्जाम्स के लिए उसके बाद मैं आपको बताता हूँ जो सिक्खिम है वो हाइस्ट बायोडिवर्स्टी रीजन है हमारे भारत का अगर हम देखें तो यह भी आपको याद होना चाहिए कि रिच है बायोडिवर्स्टी वाइस अगर हम देखें यहां पर पाई जाते हैं 500 डिफरेंट स्पीसि और उसके बाद 11 ओक स्पीसिस और डिफरेंट टाइप ओफ बैंबू ट्रीज तो कितने डिफरेंट टाइप ओफ 23 डिफरेंट टाइप ओफ बैंबू ट्रीज यहां पर पाई जाते हैं एंड हमारे भारत का पहला और्गैनिक स्टेट भी कौन सा है सिक्खिम और यह तो मैं आपको बताई चुका हूं हाइस्ट प्रोड्यूसर ओफ काड़ोमम काड़ोमम यहां पर सबसे धाधा प्रोड्यूस किया जाता है और एक चीज़ आपको याद रखना है एक कोशन पुछा गया था यह कोशन में पूरा लिख देता हूं इन तीबदी लेंग ड्रेंजोंग तिबदीं लेंग्विज में सिखिम को कहा जाता है ड्रेंजोंग अब ड्रेंजोंग का मतलब क्या होता है वैली ओफ राइस तो यह कोशन ऐसे में दो तिन बर आया होता तो यह अपनी याधिष्णे काफ़ी इन्पॉर्टेंट है और अगर कोशन पुछा जाए ड्रोयल केपिटल ओफ सिखिम तो रोयल केपिटल सिक्खिम है रोब देन देस यह है रोब रोयल कैपिटल ओव सिक्खिम चलिए थेंक यू